नमस्कार मैं कावीताव नियाल आप देखने मीडिया टुडे टीवी टीम इंडिया जब से पाकिस्तान से मैच हा रही है तब इसे इंडिया टीम की मुस्लिम खिलाडी मोहमद शमी पर कीचर उशाली जा रही है MIM के प्रमुक और हैदराबास से सांसर असोदिन OVC भारती किर्केटर मोहमद शमी के समर्थन में उतर आए हैं OVC ने कहा कि कल के मैच के बाद शमी को सोशल मेडिया पर निशाना बनाया जा रहा है इससे मुसल्मानों के खिलाफ नफर जलकती है OVC ने मांग किये कि BJP सरकार इसकी अलोचना करे टीम जीती है कोई हारती है तो इसमें एक मुहमद शमी को टार्गेट करना ये बताता है कि हेट्रेट राडिकलाइजेशन और कमुनलाइजेशन कितना वड़ चुका है और कौन फ़ला रहा है इसको जवाब देना पड़ेगा क्या BJP की सरकार कंडम करेंगी उन लोगों को जो आज 11 में से एक प्लेयर को जो सोशल मीडिया पर उसको ट्रोल किया जा रहा है उसको अनाव शनाव उसके बारे में बकवास बका जा रहा है वो तो इंडिया की टीम के लिए खेल रहा था ना इससे कटरता और मुसल्मानों की खिलाफ नफरा जलकती है किर्केट में हार जीत तो होती रहती है टीम में 11 प्लेयर है लेकिन एक मुसलिम प्लेयर को ही निशाना बनाया गया क्या बीजेपी सरकार इसकी निंदा करेगी रविवार को हुए मैच में पाकिस्तानी भारत को 10 विकेट से हराया इसके बाद सोशल मीडिया पर भारती किर्केट प्रेमी अपना गुस्सा उतारने लगे इन में से कुछ लोगों ने मुहमद शमी को ट्रोल करना शुरू कर दिया शमी के बचाव में सहवाग समेथ कई किर्केटर भी आए हैं लेकिन ओवेसी ने इस पूरे मामले को राजनीतिक एंगल देते हुए मोधी सरकार से इसकी अलोचना करने की मांग की है ओवेसी ने इसे मुसलमानों की खिलाफ नफरत और कटरता का उधारन बताया है ओवेसी पहले भी इस तरह के मुद्दों पर ट्विट करते रहे हैं कुछ दिनों पहले यूपी में धर्मांत्रण के मामले में गीरे आएस इफ्ताखारुदिन के समर्थन में भी ओवेसी बोले थे उन्होंने कहा कि सरकार ने जान बूच कर वीडियो वाइरल कराया है क्योंकि इफ्ताखारुदिन मुसलिम है ओवेसी ने ये भी आरोप लगाया कि यूपी की योगी सरकार मुसलिम विरोधी है और विपक्ष भी मुसलमानों के मामले में गुंगा बन जाता है इस मुद्धे में जमू कश्मीर के पूर सीम उमर अब्दुल्ला ने भी टूइट किया उन्होंने सरकार पर निशाना ना साथ कर टीम इंडिया से उमीज जताई कि वे अपनी साथी का समर्थन करेंगे उन्होंने लिखा कि मुद्ध शमी उन 11 खिलाडियों में से एक थे जो कल रात मैच हा रहे वो मैदान में अकेले खिलाडी नहीं थे रविवार को इस मैच से पहले भारती टीम ने मैदान में रंग भेट के खिलाव घुटने टेक कर एक जुटता दिखाई थी वेन सेभाग ने इस मसली पर सोमवार को भारती तेज गेंद बार शमी का समर्थन किया सेभाग ने ट्विट किया कि शमी पर ऑनलाइन हमला करना हैरान कर देने वाला है हम उनके साथ हैं वो चैंपियन है और जो भी भारत की कैप पहनता है उसके दिल में भारत किसी भी ऑनलाइन भीट से ज़ादा होता है मैं आपके साथ हूशमी अगले मैच में दिखा दो जलवा आपको नियूस कैसी लगे अगर आपको नियूस अच्छी लगे तो नियूस को लाइक करे अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारी मेडिया टूड़े टिंगिशन को सब्सक्राइब करें और हाँ बैल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नियूस सबसे पहले आप तक पहुँशे अब मिलेंगे अगली खावर के साथ शुक्रिया